ली ताहू न्यूजिलेंड महला क्रिकेट टीम में एक बॉलर यानी गेंदबाजी की भूमी का निवाती है इनोंने जून 2011 से अपने देश के लिए इंटरनेशनल लेवल पर क्रिकेट खेलना शुरू किया तो आईए जानते हैं इनके बारे में इनके जीवन परचे के साथ हैं इनका पूरा नाम ली मेरी मौरीन ताहू हूँ है इनका जर्म 23 सितंबर 1990 क्रिस्चर्स न्यूजिलेंड में हुआ और इनके जीवन साथी का नाम है एमी सतर्ट बेट ली ताहू दाएं आथ की बेटर और राइट आर्म मीडियम फास्ट बॉलर है टीम में इनकी मुख्य भूमे का एक बॉलर यानि गेनबाजी की होती है और इनका जर्सी नंबर है च्छ है ली ताहू की काप नंबर यानि इनका देश के लिए अंतर राश्ट इसतर पर पदार पर नंबर टी ट्वेंट आए में की काप नंबर है चौतिस इनना उने अपना पहला 2020 इंटरनेंसल मैच 25 जून 2011 को इंडिया के खिलाब खिला और वंडे मिन की काप नंबर है 122 इननोंने अपना पहला वंडे इंटरनेंसल मैच 14 जून 2011 को आउस्टेलिया के खिलाब खिला और ली ताहू ने अरानुई हाई स्कूल से पढ़ाई की और 2008 में पीटर हूटेन मुमोरियल स्कॉलर्शिप जीती और 2008 में कैंटरबरी टीम की तरफ से अपने डोमस्टी क्रिकेट की सुरुवात की घरेलू क्रिकेट में इनके अच्छे परदर्शन की बदोलत इनने 2011 में न्यूजिलेंड महला टीम में सामिल किया गया और 14 जूम 2011 को ऑस्टेलिय के खिलाब अपना ODI डेब्यू किया और इसी महें ने 25 जूम 2011 को इंडिया के खिलाब अपने T20I की भी सुरुवात की उसके बाद ली ताहू को 2016 में उमेंस बिग बैस लिग में खेलने के लिए चुना गया और 2018 ICC महिला बिश्व 2020 टुनामेंट के लिए भी इन्हें New Zealand टीम के स्कॉर्ड में सामिल किया गया और 2020 ICC महिला 2020 बिश्व कप के लिए और अगस्ट 2021 में इंगलेंट के खिलाब सीमीत ओबरों की स्रिंकला के लिए इन्हें New Zealand के टीम में नामित किया गया और 21 सितंबर 2021 को इंगलेंट के खिलाब तीसरे मैच में ली ताहुव ने महिला वंडे क्रिकेट में मातर 37 रंदे कर अपना 5 बिश्व कप के लिए और 2022 राष्टर मंडल खेलों में क्रिकेट टुनामेंट के लिए ली ताहुव को New Zealand की टीम में सामिल किया गया और अभी तक इनों ने 84 ODI मैचों में 30.36 के ओचसद से 94 बिकेट ले लिये हैं जिसमें 1-5 बिकेट हॉल सामिल है और 68 T20I मैचों में 22.41 के ओचसद से 56 बिकेट ले चुकी हैं तो हम काम ना करते हैं कि ली ताहुव ऐसे ही क्रिकेट खेलती रहें और अपना और अपने परिवार का नाम रोसन करती रहें थैंक्स पर वाचिंग जै हिंद बंते मात्रम